असलाम उलेकूं प्यारे बच्चो मैं तस्नीम बानो शफी कैमाद हम इस वक्त सब्जी मार्किट में खड़े उबे हैं आप बगौर देख सकते हैं कि यहां बहुत सारी सब्जी की गाड़िया है प्यारे बच्चो आओ अब एक सब्जी फरोष से कुछ सब्जीयों के बारे में मालूमात हासिल करती हैं सबसे पहले इनका नाम जानते हैं जी आपका नाम क्या है जी मैडम मेरा नाम शकील आइमद है जी तो हमारे साथ है शकील एहमस साहब इनसे पूछते हैं हम कि क्या आपकी आपका ठेला रोजाना यहीं पर होता है जी मैं रोज यहीं ठेला लगाता हूँ जी तो आपके ठेले पर इस वक्त कौन-कौन सी सबजियां है क्या आप उनके नाम बताना पसंद करेंगे जी मेरे ठेले पर इस वक्त है आलू, अधरक, धेंडी, बन गोबी, घरी मिल्क और तैजन की फली, टमाटर, तुराई बोलेंगे जिसे और यह मेखी की भाजी, घरा दनिया, गोबी, बैगल, मटर और वाल की फली इतने सबजी मेरे जाड़ी पर इस वक्त मोग्त है क्या यह तमाम सब्जियां हर मौसम में आपकी ठेले पर मौजूद रहती हैं? जी नहीं, हर मौसम में यह तमाम सब्जिया नहीं होती हैं, इन में से पिकतिया हर मौसम में नहीं होती हैं अच्छा तो फिर आप ये बताईए कि इसमें से जैसे इस वक्त सर्दी का मौसम है तो सर्दी का मौसम में आपके ठेले पर कौन-कौन सी सब्दियां बहाँ आसानी मिल जाएं मौसम में, सर्मा में या सर्दी के मौसम में ये इतनी भी सब्दी यहां है नजर आ रही है सर्दी के मौसम में ये तमाम सर्दिया आसाने से आसिल हो जाती है अब आप मुझकों ये बताए कि क्या मटार फली गर्मी में मिलेगी जी नहीं ये सिर्फ सर्दी में पैदा होनी वाली पसल है अच्छा और ये सहीजन की फली जी ये भी सिर्फ सर्दी में ही पैदा होती है सहीजन की फली किसे कहते हैं ये सिर्फ सर्दी के मौसम में ही पाई जाती है इसका मतलब ये हुआ कि मटर वाल फली और सहीजन की फली ये फलीया सर्दी के मौसम में आपकी गाड़ी पर मिलती है अब आप मुझको ये बताईए क्या गर्मी के मौसम में ये हमें आसानी से मिलेगी जी नहीं गर्मी के मौसम में ये फसल पैदा ही नहीं होती है ये सिर्फ मौसम सर्मा की फसल है आपको ये मौसम सर्मा में ही मिलेगी उसी तरह मटर भी जो है तो सिर्फ मौसा में सर्मा में ही पाया जाएंगा अच्छा तो ये बताएं कि इसमें से बाकी सब्जियां जैसे आलू है भिंडी है अग्रख है पत्ता गोबी है तमाटर है ये सब्जियां साल भर आपकी गाड़ी पर मिलेगी ठीया ये साल्वर पाई जानी हो जासें से आलू ये तमाम सब्जिया जो है साल्वर में इसी भी मौसम में पाए जाते हैं जी तो शकील साहब आप मुझे ये बताईए जैसे कि सर्ज़ी में सेढ़न की फली आसानी से मिलती है। मतर आसानी से मिलती है। तो ऐसी कुछ सबसीयां होगी ना जो घर्मी में स्था आसानी से मिलती होंगी। जैसे खीरा गर्मी के मौसम में पैदा होता है और आसानी मिल जाता है इसके अलावे और भी सब्दिया इसी होती है जो सिर्फ मौसम में गर्मा में ही होती है और उसी मौसम में आपको बाजार में पाई जाएगी बहुत बहुत शुक्रिये शकिल साहब आपके ठेले पर आकर हमने हमारे बच्चों के लिए काफी सारी मालूमात जमा कर ली है आपका बहुत बहुत शुक्रिया यह शुक्रिया